आर्टिकल 370 और 35 एसे मिली आजादी के बाद कश्मीर नई अंगड़ा ही ले रहा है। कुछ विदेशी मीडिया ने कश्मीर में हाला ठीक नहीं होने की बात कही जिससे सरकार प्रोपरगेंड़ा करार दे चुकी है। फिर भी कॉंग्रिस को सरकार पर नहीं गलत रिपोर्टिंग पर भरोसा है। प्रधान मंत्री जी और हिंदुस्तान की सरकार देश को बताएं कि जमू कश्मीर में एक्जैक्टली क्या हो रहा है। हालत कैसी है, कंट्रोल में है, बिल्कुल ट्रांसपेरिंग की ट्रांसपेरिंसी के साथ जनता को बताना चाहिए। इसलिए मुझे यहां बुलाया गया। लेकि राहुल गांधी जी को अगर वो नेता बनना चाहते हैं देश में। तो जो अपना लीडर वो बंगाल का बीडर वुलवाया उसकी जज़े खुद बोलना है। मैं सेफली कह सकता हूं कि उनके सदन के नेता के भाषन के बाद कांग्रेस का इस देश में कोई भशी में। मुझे उनके खिलाब केंपेंग करना हो तो मैं सिर्फ इतना कहुंगा कि यह 370 वाले में। कोई वोट में मिलेगा देश में। उस वक्त तो आप बैठे हुए ते उस वक्त तो आप वो करते रहते हैं। उस पर पुटे लिखों के थेड़ते रहते हैं। और अचानक आपको पता चलिया कि जम्मू कश्मीर में गड़बड हो दिया और आप बाहर आगे। यह इतना एक फरेवी बात है। समझ में आने वाली बात नहीं है। उनको कहां पता चलिया, किस जगे जमू में गड़ बड़ है, किस जगे कश्मीर में गड़ बड़ है, कहां गोली छोड़ी आप एक टियर के शेल नहीं चला है, कहीं नौबत नहीं आई, हम लोग बिल्कुल इतना तरह से समझें कि रेशनी दास्तानों से दीन कर रहे हैं और देखते ही देखते रहुल और राजय पाल के बीट जुबानी जंग छड़ गई जाने की बात कर रहे हैं और उन्होंने आज करारा जवाब उनको ट्वीट के जरीए से दे भी दिया है, बिल्कुल साफ कर दिया है, कि गवर्नर साब आपकी जो मंचा है वो कामियाब नहीं होगी राजय पाल मलिक के एस नियोते का जवाब राहुल गांधी ने ट्वीट दे कर किया राहुल ने लिखा राजय पाल मलिक जी, मैं और विपक्ष के नेताओं का एक शिष्ट मंडल जम्मु कश्मीर और लद्दा के दोरे के लिए आपकी तरफ से आए नियोते को कबूल करते हैं हमें विमान की जरूरत नहीं होगी लेकिन ये जरूर सुनिश्टित करें कि हमें वहां घूमने, आम जनता, मुख्यधरा के नेताओं और वहां तैनाद फौजियों से मिलने की आजाती मिले राहुले कश्मीर के दोरे के निमंतरन पर शर्ते जोड़ी तो राजेपल सत्यपाल मलिक को ये नागवार गुजर गया और कहा कि वो शिष्ट मंडल के बहाने घाटी में आशान्ती फैलाना चाहते हैं